हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं साथ बिमारियों ने लोगों को अपनी चप्रेट में लेना शुरू कर दिया है सर्दी के बाद अब धीरे धीरे गर्मी की दस्तक हो रही है लेकिन मौसम परिवर्तन के साथ ही अब सर्दी जुकाम और बुखाय जैसी बिमारियों के रोगी लगातार पढ़ते जा रहे हैं यही वज़ा है कि बाद में जिला अस्पताल में रोग्यों की संख्या में प्रति दिन इजाफा होता जा रहा है और अस्पताल में भारी भीड नजर आ रही है डॉक्टरों को देखने के लिए मरीजों की लंबी-लंबी कतारे भी लग रही है जिला अस्पताल की प्रमुक चिकित्सा और स्वास्त दिकारी डॉक्टर बीयल मंसूरिया के अनुसार अब जैसे जैसे मौसम परिवर्तन हो रहा है वैसे ही अस्पताल में अब मरीजों की संख्या में इजाफा हुआ है उन्होंने पताया कि जहां जिला अस्पताल की पहले OPD 1500 के करीब हुआ करती थी अब वो बढ़कर करीब 2000 तक पहुँच गई है उन्होंने कहा कि ऐसे कोई गंभीर बिमारी के रोगी सामने नहीं आ रहे है लेकिन मौसम परिवर्दन के साथ ही साथी जुकाम और वुखार के रोगीयों की संख्या में जरूर बढ़ोत रही है उन्होंने कहा कि अस्पताल में OPD की संख्या बढ़ रही है और उसे देखते हुए अस्पताल प्रशासन की ओर से समूचित तयारी है और साथ ही आमजन से अपील है कि बढ़ते मौसम में अपने स्वास्त का विशेश ध्यान रखें ताकि बिमार्यों से बचा जा सके जागरुक टीवी के लिए बार्ड में से ठाकरा राम मेगवाल की रिपोर्ट